सो, अब नेक्स्ट टॉपिक है ग्रोथ और डेवलपमेंट। तो इस वीडियो में तो हम ग्रोथ और डेवलपमेंट के डिफाइन मतलब डेफिनेशन के बारे में देखेंगे, ठीक है, और उसके इंपॉर्टेंस के बारे में देखेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम उसके प्रिंसिपल्स के बारे में देखेंगे और उसके नेक्स्ट वीडियो में हम उसके स्टेजेस के बारे में देखेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट है ग्रोथ। तो ग्रोथ होता है क्वांटिटेटिव, ठीक है। क्वांटिटेटिव मतलब जिसका स्पेसिफिक नंबर में जिसको काउंट किया जाता है, ठीक है। जैसे कि हाइट, वेट, इन सबको हम क्वांटिटी होती है ना इनकी, जैसे नंबर होते हैं इसके, हाइट जैसे four feet, five feet measure कर सकते हैं जिसको हम, उसको कहते हैं क्वांटिटेटिव। तो ग्रोथ जो होता है वो क्वांटिटेटिव होता है, जैसे हाइट बढ़ना, वेट बढ़ना, साइज़ बढ़ना, ये सब होता है ग्रोथ। अब है डेवलपमेंट की बारी। तो डेवलपमेंट होता है क्वालिटेटिव। जब हमारे, हमारा ब्रेन का आईक्यू बढ़ता है तो क्वालिटी बढ़ रही है ना हमारे अंदर की, ठीक है, हमारे आईक्यू की क्वालिटी बढ़ रही है तो उसको कहते हैं क्वालिटेटिव। और मैच्योर होना, बेटर लर्निंग करना, हमारा कॉम्प्लेक्सिटी जब एडवांस एज में, स्टेज में चल जाती है तो उसको कहते हैं डेवलपमेंट। ग्रोथ होता है फिजिकली मैच्योर होना और डेवलपमेंट होता है मेंटली मैच्योर होना या फिजियोलॉजिकली मैच्योर होना। डेवलपमेंटल में जो हमारा मैच्योरेशन हो रहा है उस वो इंक्लूड करता है मेंटली मैच्योर होना, इमोशनली मैच्योर होना और सोशली, अब सोशली मतलब उसमें मैच्योर होना, मतलब हम लोग सोसाइटी को कैसे एक्सेप्ट करते हैं वो सोशली के अंदर आ गया। इमोशनली मतलब हमारा जो एटीट्यूड है वो क्या है, कैसा है, वो इमोशनली हो गया। और मेंटली मतलब जो हमारे स्किल्स होते हैं वो कैसे हैं, मतलब हम किस चीज़ को कितनी अच्छे तरीके से कैच कर पा रहे हैं, वो हो गया मेंटली मेच्योर होना, ठीक है। तो ये सब आते हैं डेवलपमेंट के अंदर। जैसे हम ग्रोथ को तो मेजर कर सकते हैं जैसे सेंटीमीटर, किलोग्राम्स में, पर डेवलपमेंट को मेजर करना कठिन होता है, ठीक है। डेवलपमेंट को मेजर हम कर सकते हैं थ्रू सम क्विज और मतलब बाय मतलब इंस्पेक्शन, ऐसे मेजर कर सकते हैं, बाकी हम लोग इसको मेजर नहीं कर सकते। अब नेक्स्ट हम देखेंगे importance of growth and development. Growth और डेवलपमेंट के इंपॉर्टेंस को पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट पॉइंट, ताकि हमें पता चल सके कि बच्चा एक सर्टेन एज में मेंटली और फिजिकली कैसा एक्सपेक्टेड किया जाता है, मतलब कितना एक्सपेक्टेड होता है। लाइक जस्ट बॉर्न बेबी जो होता है 2.5 से 3.8 केजी एक्सपेक्टेड होता है, बट अगर वो अंडरवेट होगा और हमें मतलब नॉलेज ही नहीं होगी, इंपॉर्टेंस ही नहीं पता होगी ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में, तो हम उसको, हमें कैसे पता चलेगा, हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे और वो माल नरिशमेंट का शिकार हो जाएगा। इसीलिए ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में स्टडी होना इम्पॉर्टेंट होता है। सेकेंडली, उन बच्चों को आइडेंटिफाई करने के लिए जो दिखने में तो सिक नहीं लगता है, मतलब बीमार नहीं लगता है, बट कहीं ना कहीं वो अंदर से बीमार होते हैं, वो माल नरिश्ड होते हैं। Third point is early identification of handicaps. अगर कोई बच्चा हैंडीकैप है तो उसका आइडेंटिफिकेशन पहले हो जाएगा, ठीक है। और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कुछ एबनॉर्मलिटीज़ होती हैं जो अर्ली आइडेंटिफिकेशन से सही की जा सकती हैं, इसीलिए ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की स्टडी होना इम्पॉर्टेंट है या फिर नॉलेज होना इम्पॉर्टेंट है।
फोर्थ पॉइंट है बेबी की सूटेबिलिटी को असेस करना फॉर अडॉप्शन। अडॉप्शन के लिए बेबी की सूटेबिलिटी को असेस करना डेवलपमेंटल एग्जामिनेशन के ज़रिए से, ठीक है। अब नेक्स्ट है to assess the general health, baby की जनरल हेल्थ, न्यूट्रिशनल स्टेटस, उसकी कम्युनिटी का जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है उसको असेस करना, उसको जांचना। अब नेक्स्ट पॉइंट है evaluation of social action in the community by comparing the growth data before and after the remedial action. इसमें बोला गया है रेमेडियल एक्शन से पहले, रेमेडियल एक्शन के पहले और बाद का डाटा हम कंपेयर करेंगे। देखो इसमें एवेल्युएशन इसलिए बोला गया है क्योंकि अगर एक सोसाइटी में सारे बच्चे वहाँ अनहेल्दी होंगे तो उस एवेल्युएशन से हमें पता चलेगा कि वहाँ जो खान पीन है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। बट अगर वहाँ सारे बच्चे हेल्दी होंगे तो हमें पता चलेगा ना कि हाँ इस सोसाइटी में खाना पीना अच्छा है, यहाँ का न्यूट्रिशन स्टेटस अच्छा है। तो इवैल्यूएशन इज़ मस्ट इंपॉर्टेंट. तो यहाँ पे ग्रोथ और डेवलपमेंट का पार्ट वन खत्म होता है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। If you like this video give a big thumbs up and subscribe to my channel.